नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है B.ED EDUCATION चैनल पर। दोस्तों, आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो INDIAN FESTIVALS यानी भारतीय त्यौहार पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, ये कहाँ है? ये B.D. 109 में मिलेंगे आपको, FIRST YEAR का कोर्स है, यूनिट 5 में, ठीक है। नहीं, आगे बढ़ते हैं। आगे ये इसमें जो कह रहा है वो यही है कि त्यौहार है क्या। तो प्रस्तावना में दिया गया है, तो हम यहाँ पे थोड़ा बहुत पढ़ेंगे और थोड़ा बहुत समझेंगे, क्योंकि हिंदी बहुत है, पढ़ने में तो बहुत टाइम लग जाएगा। क्या कह रहा है, किसी भी देश की समृद्धि और संपन्नता में संस्कृति का बहुत बड़ा योगदान होता है। अच्छा, आगे क्या रहा है, धर्म, दर्शन, साहित्य, संगीत व कला से परिपूर्ण भारतीय संस्कृति का क्षेत्र बहुत ही व्यापक है। देखिए यहाँ पे समझ लेते हैं त्यौहार है क्या मेन चीज़। देखिए हर एक संस्कृति, भारत आपको मालूम है, भारत में सिख भी रहता है, ईसाई भी रहता है, हिंदू भी रहता है, मुस्लिम भी रहता है और अलग-अलग धर्मों के अलग-अलग त्यौहार मनाए जाते हैं। लेकिन भारत में सभी त्योहारों का सम्मान होता है, सभी लोग एक साथ मिलकर रहते हैं। यही भारत की संस्कृति है और इसीलिए भारत एक गौरवशाली देश माना जाता है। देखिए इसमें आगे लिखा हुआ है कि यहाँ पे जो संविधान है, देखिए यहाँ पे पढ़ सकते हैं ये लाइन कि प्राय सभी धर्म एवं संप्रदाय मौजूद हैं। कहाँ हैं? भारत में। भारत में सभी संप्रदाय मौजूद हैं, फिर भी हमारा संविधान भारत का एक धार्मिक, भारत को क्या बना देता है, एक धार्मिक निरपेक्ष देश बना देता है, धर्म निरपेक्ष देश बनाता है, धार्मिक निरपेक्ष देश बनाता है। किसके कारण? त्योहारों के कारण, ठीक है। नहीं, भारत में जो धर्म के प्रति लगाव है वो बहुत ही ज़्यादा है, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो सिख हो और चाहे वो ईसाई, सबके त्यौहार सबके एक दूसरे के सम्माननीय होते हैं तथा एक दूसरे का कभी कोई विरोध नहीं करता है और यहाँ पे सभी धर्मों का सम्मान किया जाता है। ऐसा यहाँ लिख देखने हमें मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं कि पढ़ते हैं आगे क्या दिया गया है। आगे यहाँ पे दिया गया है जो भारतीय त्यौहार हैं, भारतीय त्योहारों को मनाने का दर्शन। देखिए किस टाइप से यहाँ पे समझ सकते हैं, देखिए किस टाइप से मनाए जाते हैं भारतीय त्यौहार। तो ये यहाँ पे कुछ दृष्टिकोण हैं, हम उनको पढ़ेंगे पहले। क्या दृष्टिकोण है यहाँ पे दिया गया है, धार्मिक दृष्टिकोण से यहाँ जो त्यौहार मनाए जाते हैं, देखिए जिनमें से कुछ तो इनकी महत्वता समझते हैं, यानी इनकी महत्वता समझते हैं और तथा कुछ इसको व्यर्थ समझते हैं। भारतीय त्योहारों को कुछ लोग तो इनकी महत्वता को समझते हैं, बट कुछ इनको व्यर्थ समझते हैं। लेकिन देखिए कोई भी त्यौहार सही, उसका पर्पज व्यर्थता से तो कभी नहीं होता, कुछ ना कुछ नया देखने मिलेगा आपको, चाहे वो भारत इंडियन कल्चर से यानी भारतीय संस्कृति से जुड़ा हुआ है या फिर किसी उद्देश्य से जुड़ा हुआ है, किसी ना किसी उद्देश्य से आपको यहाँ पे त्योहारों की महत्वता समझने आ ही जाएगी।
आगे बढ़ते हैं, आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है फिर भी हमारे देश में त्योहारों के विशिष्ट महत्व है। यानी जो हमारे देश में त्योहारों का विशिष्ट महत्व क्यों है? क्योंकि हर एक लोग अपनी अपनी संस्कृति से जुड़े हुए हैं, वे सम्मान करते हैं अपनी संस्कृति का, अपने धर्म का, इसीलिए वो लोग यहाँ पे त्योहारों से इनसे जुड़े हुए हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे पढ़ते हैं। क्या कह रहा है सामाजिक दृष्टिकोण से। देखिए यहाँ पे सामाजिक दृष्टिकोण क्या है कि लोग जब त्यौहार मनाएँगे तो एक साथ मिलेंगे जुलेंगे, उठेंगे बैठेंगे, तो इससे क्या होगा, समाज में बढ़ेगा दृष्टिकोण, समाज का दृष्टिकोण एक दूसरे के प्रति बढ़ेगा, तो वो क्या है, सामाजिक दृष्टिकोण में ये त्योहारों की महत्वता मानी जाती है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या कह रहा है, मनोरंजन की दृष्टि से हर एक त्यौहार कुछ ना कुछ मनोरंजन लेके आता है, कुछ ना कुछ नया देखने मिल जाता है उस त्यौहार में। जैसे कि दिवाली हुई तो पटाखे एक मनोरंजन का कारण है, होली हुई तो उसमें एक रंग मनोरंजन का कारण है। हर एक त्यौहार, हर एक त्यौहार कुछ ना कुछ अपने साथ मनोरंजन का कारण लेके ही आता है। और यहाँ पे दशहरे पर दस दिन तक है रामलीला का जो आयोजन होता है वो संयोजन किया जाता है। तो ऐसे करके कुछ नहीं कुछ जो है अपने साथ मनोरंजन का कारण, जैसे कि नाग पंचमी पर विभिन्न प्रकार की कुश्तियों को देखकर यहाँ पे मनोरंजन का कारण बन जाता है। तो हर एक त्यौहार कुछ ना कुछ अपने साथ मनोरंजन का कारण लेके ही आता है। अच्छा, यहाँ पे पढ़ेंगे हम सांस्कृतिक दृष्टि से, है नहीं। तो सांस्कृतिक दृष्टि से देखा जाए तो हर एक त्यौहार का, जैसे कि हिंदुओं में तो तीन सौ पैंसठ त्यौहार मनाए जाते हैं, लेकिन हर एक त्यौहार का अलग-अलग महत्व होता है यहाँ पे। तो ऐसे ही हर एक त्यौहार की अलग-अलग संस्कृति होती है, अलग-अलग संस्कृति से अलग-अलग त्यौहार मनाए जाते हैं। मान लीजिए, मान लीजिए कोई ईद है, ईद पे क्या होगा, ईद पे जो मुस्लिम वर्ग के लोग होंगे वो अपनी संस्कृति से उसको मनाना चाहेंगे और उनकी जो संस्कृति कहेगी उसके हिसाब से वो करना चाहेंगे। देखिए यहाँ पे कुछ वर्णन भी है। इन त्योहारों में प्राय भजन कीर्तन आदि किए जाते हैं, जिसमें ढोलक मंजीरे हारमोनियम आदि यानी वाद्य यंत्रों का भी प्रयोग किया जाता है। ठीक है, नहीं ये तो एक कही जाने वाली बात किसकी है भाई, तो ये तो एक बात हो गई आपकी, जैसे कि जो हिंदू लोग हैं उनकी। लेकिन अब मैं सभी धर्मों की बात कर रहा हूँ, सभी धर्मों को लेके चल रहा हूँ मैं, मैं किसी स्पेशल धर्म की बात नहीं कर रहा यहाँ पे। धार्मिक दृष्टिकोण से सीधी बात है, जिसका जो, जो धर्म होगा वो अपने धर्म से ही जोड़कर उस त्यौहार को देखेगा, चाहे वो किसी का भी हो। मान लीजिए होली अपने जो हिंदू भी मनाते हैं और मुस्लिम भी होली मनाते हैं, ऐसा नहीं कि मुस्लिम होली नहीं मनाते हों, और सिख भी मनाते हैं, ईसाई भी मनाते हैं, लेकिन इनको मनाने का अपने अपना दृष्टिकोण अलग रहता है। कुछ मनोरंजन की दृष्टि से मनाते हैं तो कुछ अपनी धर्म की धार्मिक दृष्टि से मनाते हैं। अन्य कारण भी इसमें बन जाते हैं, अन्य कारण अदर रीजन्स बनते हैं। तो अदर रीजन्स में कुछ तीन चार पहलू पांच पहलू हैं इसमें, तीन इधर दो उधर, तो ऐसे करके ये भी वही चीज़ बताएंगे, कुछ नया नहीं है। विभिन्न त्योहारों के अवसर जो है इसमें देखिए एक त्यौहार बनता कब है, अब इन चीज़ों से मिला के देखिए एक त्यौहार बनाएँगे। देखिए एक त्यौहार में देखने मिल जाएगा आपको लोगों का जमावड़ा, जिसको कहते हैं सामाजिक दृष्टिकोण, है नहीं। लोग उठेंगे बैठेंगे, आपस में मिलेंगे जुलेंगे, खुशियाँ मनाएँगे, यही तो एक त्यौहार का अपना एक ढंग होता है। उसमें थोड़ा मनोरंजन भी देखने मिल जाता है, है नहीं। उसमें थोड़ा बहुत मनोरंजन भी देखने मिल जाता है त्यौहार में, जिससे खुशियाँ आए, आनंद आए। देखिए ज़िंदगी यूँ तो चलती रहती है, यूँ तो रोज़ाना ज़िंदगी जीती हैं लोग, लेकिन त्योहारों का विशेष महत्व क्या है, क्योंकि त्यौहार आने से लोग अपने घर में कुछ ना कुछ नया बनाते हैं, नया नया खाते हैं, नया नया पहनते हैं और नए नए दृष्टिकोण के साथ नए नए विचार उत्पन्न होते हैं। इसीलिए त्योहारों का यहाँ पे महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, ये कह रहा है, देखिए ये कह रहा है त्योहारों के आयोजन का कारण। तो ये त्योहारों के आयोजन का कारण भी मैं बहुत कुछ डिस्कस कर चुका हूँ पहले ही, और आपको थोड़ा बहुत और पढ़ना है तो बिल्कुल पढ़ेंगे, इसमें देखेंगे जानेंगे क्या है इसमें। देखिए ये क्या कह रहा है, नंबर वन ये कह रहा है विभिन्न त्योहारों के, के माध्यम से व्यक्ति के नीरस जीवन में रोचकता लाई जाती है, ठीक है नहीं, ये हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, क्या कह रहा है, त्यौहार प्राय सामाजिक जो समाज के प्रत्येक व्यक्ति के बीच भाईचारे का, ये भी डिस्कस कर चुके हैं। मैं आपको शॉर्ट में वो चीज़ें बता चुका हूँ अभी अभी, तो हम ज़्यादा डिस्कशन नहीं, क्योंकि वीडियो काफ़ी लेंथी हो जाएगा, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा डिस्कस करते चलेंगे। जो इंपॉर्टेंट है उसको तो डिस्कस करने ही वाले हैं हम, उसको नहीं छोड़ेंगे कैसे भी। देखिए आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है, आगे कह रहा है भारतीय त्योहारों की विशेषताएं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से QUESTION बनता है हंड्रेड वन परसेंट श्योरिटी वाला। तो आगे इसको पढ़ लेते हैं अच्छी तरह से, इसमें क्या क्या कह रहा है। देखिए ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है एक त्यौहार में धार्मिक सहिष्णुता का प्रदर्शन होता है, यानी धार्मिक चीज़ें उसमें देखी जा सकती हैं। जिस धर्म का त्यौहार है उसमें उसकी कहीं ना कहीं सहिष्णुता, यानी उसकी दिखावट, उसकी बनावट उसमें देखी जा सकती है, उसका कारण भी जाना जा सकता है ये क्यों है। जैसे कि मान लीजिए हमारी दिवाली है, दिवाली कब मनाई जाती है, जब श्री रामचंद्र जी चौदह वर्ष का वनवास काट कर अयोध्या लौटे थे, इस कर, इस कारण से यहाँ पे हम दिवाली का आयोजन करते हैं। तो उन जो अयोध्यावासी थे उन्होंने पूरे नगर में दीपक जलाए थे, पूरे नगर में दीपक जलाए थे, इसीलिए यहाँ पे दिवाली का त्यौहार मनाया जाता है। हम भी दीपक जलाते हैं। ऐसे करके किसी न किसी रीजन से हम यहाँ पे देख सकते हैं त्योहारों का महत्व, और आगे बढ़ समझ सकते हैं उन त्योहारों के रीज़न के बारे में। तो धार्मिक महत्व से, सहिष्णुता से उसको देखा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या कह रहा है, ये कह रहा है आगे सामाजिक गुणों का विकास। ये क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए मैं पहले भी कह चुका हूँ और फिर से कह रहा हूँ कि जैसे कि जब भी कोई त्यौहार आएगा लोग आपस में मिलेंगे जुलेंगे, उठेंगे बैठेंगे, चार लोगों के पास चार तरह की बातें करेंगे। लेकिन त्यौहार वाले दिन तो लड़ाई होने के चांस कम होते हैं, क्योंकि सभी अच्छे मूड में होते हैं, सभी आनंदमय रहते हैं, इसीलिए लड़ाई के कम चांसेस होते हैं। बट लेकिन बहुत से लोग इसका भी बुरा मान जाते हैं, तो वो थोड़ी वहाँ पर सामाजिकता गड़बड़ा जाती है उन लोगों की। लेकिन यहाँ पर हम देख सकते हैं इन चीज़ों को बहुत ही अच्छे से कि ये क्या कहना चाह रहा है कि सामाजिक गुणों का इससे विकास होता है, तो हाँ भैया बिल्कुल होता है, क्योंकि लोग आपस में मेलजोल को बढ़ावा देते हैं इस टाइम पे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आगे क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है, व्यक्तित्व विकास का, व्यक्तित्व के विकास में जो संयोजक होते हैं त्योहार, यानी इसकी भाषा में समझें तो पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है, व्यक्तित्व विकास में सहायक है नहीं। ये कैसे होता है, देखिए जब भी कोई व्यक्ति, मान लीजिए आप एक घर में बंद रहते हैं, एक घर में आप बंद रहते हैं और कुछ दिन बाद अगर आप बाहर निकलेंगे तो आपके जो सामाजिक विकार हैं वो कम हो जाएंगे, वो लो एंड पर्सनैलिटी में चले जाएंगे, क्योंकि आप बहुत दिन से लोगों के बीच उठे बैठे नहीं हैं, आप बात करने का कायदा ढंग थोड़ा बहुत ही आपका गड़बड़ा जाएगा। इसलिए इस चीज़ में भी आपको विकास देखने मिल जाएगा कि त्यौहार वाले दिन लोग आपस में मिलते हैं, जुलते हैं, उठते हैं, बैठते हैं, तो उनका व्यक्तित्व विकास भी होता ही रहता है। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, क्या कह रहा है, क्या कह रहा है ये आगे विशेषताओं के बारे में फिर से आ गया है यहाँ पे, हम थोड़ा बहुत और देखते हैं इसमें नीचे क्या दिया गया है। तो ये तो हम पढ़ चुके हैं, आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है यहाँ पे, ये कह रहा है मानवीय दृष्टिकोण। देखिए मानव का दृष्टिकोण यहाँ पे बहुत ही तेज होने लग जाता है। मानव की दृष्टि से देखा जाए तो त्यौहार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ ही लेते हैं। क्या कह रहा है, भारतीय त्यौहार परोपकार है नहीं, कर्तव्य परायण और सच्चाई की भावना से उत्प्रेरित होते हैं। ठीक है नहीं, ओतप्रोत रहते हैं, ओतप्रेरित रहते हैं। कैसे कि सभी धर्म, सभी धर्म के पर्व हमें यह शिक्षा देते हैं कि सत्कर्मों से मानव जीवन में सब कुछ हासिल किया जा सकता है। देखिए खुशियाँ ऐसे ही नहीं आती, पैसों से नहीं आती, खुशियाँ आपस में ही मिलती हैं। एक चीज़ है फ्री, वो ये है खुशियाँ। ठीक है नहीं, तो यही कहना चाह रहा है इस चीज़ में। तो देखिए नीरसता एवं आगे बढ़ते हैं, आगे का पॉइंट क्या कह रहा है, तो आगे का जो पॉइंट कह रहा है वो कह रहा है नीरसता एवं मानसिक तनाव से छुटकारा मिल जाता है, क्योंकि लोग इस टाइम बहुत प्रसन्न रहते हैं, आपस में मिलते जुलते उठते बैठते हैं, है नहीं, अच्छी अच्छी चीज़ें खाते हैं, अच्छे अच्छे नई योजनाएं बनाते हैं, अच्छे अच्छे लोग अच्छे अच्छे लोगों के पास उठते बैठते हैं। इस अच्छा, राष्ट्रीय एकता की दृष्टि से भी देखा जाए तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि लोग इसमें क्या होते हैं, मिलजुल कर पार्टिसिपेट करते हैं, एक दूसरे के सहयोग से ही त्यौहार का आयोजन किया जा सकता है। आप सोचो अकेले बैठ के आप त्यौहार का आयोजन कर लें तो ऐसा इम्पॉसिबल है, क्योंकि त्यौहार त्योहारों का आयोजन जब ही हो सकता है जब आप लोगों के बीच उठेंगे बैठेंगे। देखिए कई बार मैं बोल चुका हूँ, ये कई बार बात आ चुकी है कि त्योहारों का आयोजन किस प्रकार से होता है, तो आप समझ ही चुके होंगे कि त्यौहार किस टाइप से होते हैं। जब भी लोगों का जमावड़ा एकत्रित नहीं होगा तब तक त्यौहार में आनंद नहीं आएगा। आप पढ़ सकते हैं आगे, वो क्या कह रहा है, मनोरंजन में सहायक, बिल्कुल सही बात कह रहा है वो, क्योंकि मनोरंजन होता है जब लोग चार उठते बैठते आनंदमय जीवन। देखिए क्या होता है, जब चार लोग प्रफुल्लित हिसाब से बैठते हैं, प्रफुल्लित होते हैं, प्रसन्न होते हैं, तो उनके मन से हीन भावना खत्म हो जाती है, यानी जो जलन है, ईर्ष्या है, वो उस टाइम के लिए तो गायब ही हो जाती है मान लीजिए। तो उस टाइम जो उनके मन में भाव आता है वो बहुत ही सुंदर और अच्छा भाव उत्पन्न होने लग जाता है। इसीलिए मनोरंजन की मनोरंजन जो होता है ना उनके बीच में बढ़ जाता है। लोग एक दूसरे से हेट करना बंद कर देते उस टाइम के लिए। ये यूँ मान लो ये इसका प्लस पॉइंट है त्योहारों का। आगे बढ़ते हैं, वो क्या कह रहा है, संस्कृति में हस्तांतरण। हाँ भैया ये तो गड़बड़ है और इसको अच्छे से पढ़ेंगे हम। ये क्या कह रहा है, संस्कृति का हस्तांतरण। हस्तांतरण क्या होता है ये देखिए मेन चीज, त्यौहार संस्कृति के वाहक होते हैं, ठीक है नहीं। हर एक त्यौहार हर एक संस्कृति का वाहक होता है, यानी उसको चलाने के लिए, उसको आगे मोटिव करने के लिए ज़रूरी होता है हमें त्योहारों को मनाना। हम हिंदू हैं, हम मुस्लिम हैं, हम सिख हैं, हम ईसाई हैं, जो भी हैं हम हम त्यौहार मनाएँगे और अपनी जो आने वाली पीढ़ी को सिखाएँगे कि त्योहारों का बनाने का ढंग क्या है, तरीका क्या है, एडजस्ट का कैसे किया जाएगा अच्छी तरह से त्योहारों को। तो इस चीज़ के लिए ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो सभी त्योहारों का संबंध किसी न किसी पौराणिक घटना और परंपरा से होता ही है। आगे हम पढ़ते हैं, जुड़ा होता है जिसके, जिसको उस इनके जो है, जो पढ़ लेते हैं इसको, जिसको इनके आयोजन से लोग जानते यानी जानने लगते हैं, ठीक है। नहीं मैं क्या कह रहा हूँ, पहले ही पढ़ चुका हूँ इस चीज़ को, तो बिना पढ़े ही मैं बता चुका हूँ। क्या है कि वो आने वाली पीढ़ी को बताना चाहते हैं कि हमारी परंपरा क्या है और उन्हीं परंपराओं का पालन पोषण करते हैं वो जो आने वाली पीढ़ी के लिए, ठीक है ली। तो इसलिए जो त्यौहार हैं वो धार्मिक वाहक भी बन जाते हैं यहाँ पे। आगे बढ़ते हैं, देखिए पढ़ने से तो क्या है, पढ़ने से तो केवल आपके पास भी बुक हैं, आप भी पढ़ सकते हैं, लेकिन समझ आप सकते हैं, मैं नहीं नहीं, नहीं कहूँगा कि नहीं समझ सकते, लेकिन मेरे बताने का जो पर्पज़ है वो आपको समझाना ही है, हिंदी पढ़ना नहीं है, तो मैं आपको समझाते हुए ही चलता हूँ। आगे क्या कह रहा है, धार्मिक अवस्था के सूचक। ये देखिए एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जब भी लेके जाएगा किसी ना किसी इंफॉर्मेशन को, तो वो क्या हो जाएगा, धार्मिक अवस्था के सूचक यानी सूचना देने लग जाएगा दूसरी पीढ़ी को। दूसरे पीढ़ी के वाहक भी यानी जो हमारे आने वाली पीढ़ी के नवयुवक यानी छोटे छोटे बच्चे हैं वो भी समझेंगे कि हमारे त्योहारों की महत्वता क्या है, इम्पोर्टेंस क्या है हमारे त्योहारों की, वो भी समझेंगे और आगे के लिए भी वो भी अपने अपने त्योहारों को मनाना शुरू कर देंगे। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, क्या है प्रोग्राम। ये कह रहा आगे पौराणिक मान्यताओं पर आधारित। हाँ जी, मैंने जैसे कि वो बताया आपको, जैसे कि होली है, होली प्रहलाद प्रहलाद और होलिका जो उनकी बुआ जी थी उनके हिसाब किताब में मनाई जाती है। क्या था कि प्रहलाद जो भक्त थे उन, उन विष्णु भगवान के, और उनके पिताजी उनको पसंद नहीं किया करते थे, उनको मरवाना चाहते थे प्रहलाद को, तो इसलिए होलिका को एक वरदान प्राप्त था कि वो अग्नि में बैठेंगी तो एक चूनर ओढ़ के तो उनको अग्नि जो है वो कुछ उनका बिगाड़ नहीं पाएगी। तो ऐसे करके उन्होंने वो चूनर ओढ़ी और वो बैठ गई। लेकिन वो एक चीज़ भूल गई कि उसमें एक वरदान में एक चीज़ बहुत ही स्पष्ट थी, वो क्या थी कि ये स्पष्ट था कि अगर ये अपनी इच्छा से बैठती हैं तो जल जाएंगी। वो ये चीज़ भूल गई थी और वो जल गई थी, तो इस दिन बुराई का अंत हो गया था, प्रहलाद की विजय हुई। तो इसलिए ये और ज़्यादा बहुत ही माने जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, क्या व्यवस्था है आगे। तो आगे क्या दिया गया है, प्रमुख त्योहारों की लिस्ट दे दी गई है आपको, कौन-कौन से त्योहार हैं प्रमुख इन, इंडिया में जो मनाए जाते हैं। देखिए यहाँ पे देख सकते हैं बैसाखी है, भाई दूज है, छठ पूजा है। यहाँ कौन-कौन से त्यौहार कब कब किस किस राज्य में मनाए जाते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। इनको पूरा कराएंगे, पूरा कराएंगे, सभी त्यौहार को पढ़ाएंगे धीमे धीमे, ऐसा नहीं है एक ही वीडियो में, धीमे धीमे पढ़ाएंगे। किसी दिन कुछ ले ली, किसी दिन कुछ ले ली, किसी दिन कुछ ले ली। और आप कमेंट कर देना आपको इन, इस लिस्ट में से कौन कौन से आते हैं वो हम हटा देंगे, क्योंकि इसमें टाइम वेस्ट आपका भी नहीं होगा, हमारा भी नहीं होगा, ठीक है नहीं। तो देखिए जो आपको नहीं आते, जो यूपी से हैं वो यूपी के त्यौहार जानते हैं, जो एमपी से हैं एमपी के जानते हैं, जो आपके तमिल तेलुगु जो है, जैसे कि तमिलनाडु से हैं तो तमिल के वो सभी त्योहारों को जानते हैं, है नहीं। जो असम से उड़ीसा से हैं तो वो ऐसे करके सभी अपने अपने राज्यों के त्योहारों को जानते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो आपको टफ लगते हैं इधर उधर के त्यौहार वही कराएंगे। जो देखिए ये तो सबसे ही आने चाहिए, जैसे कि स्वतंत्रता दिवस है, है नहीं आपका, जैसे कि यहाँ पे जो हमारे राष्ट्रीय पर्व है दो अक्टूबर हो जाता है हमारा, पंद्रह अगस्त हो जाता है हमारा, यहाँ पे छब्बीस जनवरी हो जाता है हमारा। ऐसे करके ये जो त्यौहार हैं ये तो आपसे आने ही आने चाहिए, क्योंकि ये तो राष्ट्रीय पर्व ही माने जाते हैं भैया। ये नहीं आएंगे आपसे तो आपका काम कैसे चलेगा, मुझे तो लगता नहीं है नहीं चलेगा, है नहीं, आपकी गाड़ी रुक जाएगी। तो यहीं पे हम आज करते हैं आज की वीडियो को विराम, क्योंकि आगे लेयर होगी नहीं, मुझे लगता है यहीं पे जो है वो फिनिश करना पड़ेगा। तो यही कहूँगा आपको ये वीडियो थोड़ी भी नॉलेजेबल लगी हो तो करना इसको लाइक, ठीक है नहीं। और अगर आपको हमसे जुड़ना अच्छा लगता है तो कीजिए सब्सक्राइब, और अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस दूसरों तक भी पहुँचे तो कीजिए शेयर। और भाई thank you बोलना चाहूँगा, क्योंकि हमारे जो है अभी नया शुरू किया था मैंने ये चैनल, मुझे उम्मीद ही नहीं थी कि शायद ये चलेगा, क्योंकि इसलिए थोड़ा इंटरेस्ट कम था शुरुआत में। अब वन थाउजेंड के करीब हो चुके हैं सब्सक्राइबर, तो thank you बोलना चाहूँगा आप सभी को। और ठीक है, आप जुड़े रहिए, बने रहिए, आपको नॉलेजेबल वीडियो देता ही रहूँगा मैं। और आपको जो भी चीज़ कम समझ में आती है, जैसे कि किसी भी वीडियो में आपको नॉलेज लगती है कि मेरे जो नॉलेज कम हो रही है इस चीज़ के लिए, मुझे जो प्रॉपर समझना था वो ठीक से समझ में नहीं आया, तो उस चीज़ को हम रिपीट कर लेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तो वो चीज़ आपको जो है डिस्कशन में नेक्स्ट ले आऊँगा, तो आप कमेंट किया करके बताइएगा कि इसमें ये डाउट रह गया हमारा, तो डाउट भी लेंगे, डाउट क्लास भी ले लिया करेंगे कभी कभार। और वैसे तो मैं आपको बता ही रहा हूँ, रोज़ाना वीडियो डेली जो आएगा, एक वीडियो तो आएगा ही आएगा, और किसी कारणवश अगर नहीं आता तो एक दो दिन का वेट कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है उस चीज़ में। और आपको जो भी, जैसे कि और भी सब्जेक्ट है, किसी सब्जेक्ट में प्रॉब्लम आ रही है, देखिए अभी हम नहीं पढ़ा रहे हैं पेडागोगी के, अभी जो पेडागोगी ऑफ साइंस चल लिया होगा किसी ने तो अभी उसके सब्जेक्ट नहीं पढ़ा रहे हैं, लेकिन जिस दिन से पढ़ाएंगे उस दिन से पेडागोगी भी आपके समझ में आ जाएगा। देखिए ये पेडागोगी, जो पेडागोजी कहते हैं कुछ लोग इसको, तो ये क्या है, इसमें जो मैथ के QUESTION आते हैं, मैथ आता है आपका, आपको मिल जाएगा यहाँ पे केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, बायोलॉजी है, तो ऐसे करके बहुत सारे अलग अलग रहते हैं ये पार्ट। तो आपको कम समझ में आते होंगे वो QUESTION, तो आपको आने लग जाएंगे अच्छी तरह से। और मैं बता देना चाहता हूँ आपको आज के लिए नया ज्ञान कि भाई आप एक किसी भी चीज़ को मान लीजिए, किसी भी चीज़ को इनिशियल लेके चला गई, जैसे कि आप पढ़ रहे हैं तो मजाक बिल्कुल मत लीजिए, इस टाइम केवल उतनी देर पढ़ लीजिए जितनी टाइम ये वीडियो चल रहा है। उसके बाद आप कहीं भी जाइए, किसी भी चीज़ को एंजॉय कीजिए, बट मैं कह रहा हूँ कि जब पढ़ते टाइम सभी चीज़ों को एक साइड में रख दिया करो, ठीक है। नहीं भाई, इन वीडियो को आप देखते हैं आधा अधूरा, आपको नॉलेज कैसे पूरी मिल जाएगी? आपको जहाँ से वीडियो शुरू होता है वहाँ से लेके और जहाँ तक ख़त्म होता है वहाँ तक पूरा देखना चाहिए, तभी नॉलेज आपको पूरी मिल सकती है। अगर आप सोचते हैं कि दो मिनट का वीडियो देखा, भैया मैं तो सीखता हूँ, ये चीज़ जानता हूँ, आप बहुत ज्ञानी हैं। आप अगर ज़्यादा ज्ञानी हैं तो लेखक साहित्यकार ही बन सकते हैं, आप अपने जीवन में फिर कुछ नहीं बन सकते। देखिए, अगर कोई व्यक्ति कुछ दे रहा है, ठीक है नहीं, और वो आपके काम की चीज़ है, तो आपको वो इनिशियली ले लेनी चाहिए, ईमानदारी से ले लेनी चाहिए, है नहीं। अगर उसको लेने में भी अगर आप बेईमानी दिखाते हैं तो आप बेईमान हैं, सीधी बात है, आप अपनी ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाएंगे। कुछ तो कीजिए, आप अपना सहारा ले रहे हैं, किसी भी चीज़ का सहारा ले रहे हैं तो उस चीज़ को ईमानदारी से तो लीजिए, ठीक है नहीं। तो यही कहना चाहूँगा, ठीक है भाई। और थोड़ा बहुत भी नॉलेजेबल लगा हो तो मैं कहता हूँ इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, इसमें कंजूसी कर जाते हैं आप लोग, तो भाई इसको कीजिएगा, ठीक है नहीं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।